प्रार्थना ने जो कुछ दीप्ति को सुनाया था, उसके बाद दीप्ति ने उसके बाद का जवाब दिया, जिसके बाद प्रार्थना की बोलती बंद हो गई। प्रार्थना के ताने दीप्ति को अब बर्दाश्त नहीं हो रहे थे, वो तंग आ चुकी है प्रार्थना से। और घर में छोटी सी जगह से भी वो बहुत ज़्यादा तंग आ चुकी है, वो छोटी सी जगह में अब रहना नहीं चाहती है। दीप्ति अब अलग रहने की बातें अश्विन से करने लगी है। दीप्ति को भी लगने लगा है कि उसकी मम्मी ने जो कुछ कहा था, अलग रहने की बात बोली थी, वो सभी बातें बिल्कुल सही थी। दीप्ति अश्विन और स्वरा के साथ उस फ्लैट में रहने की सोच रही है, जो फ्लैट उसके बॉस ने अच्छाई के लिए दिया है उसके। जब तक वो फ्लैट नहीं था तो दीप्ति प्रार्थना के ताने सह लेती थी और घर से अलग होने की बात भी नहीं करती थी, लेकिन जब से उसे फ्लैट मिला है तब से वो प्रार्थना के तानों का जवाब दे रही है और घर से अलग होने का ख्याल बना रही है। अश्विन बहुत समझाता है, अश्विन बोलता है कि वो चिराग से बात करेगा, जिसके बाद वो प्रार्थना को समझाएगा और फिर से सब पहले जैसा हो जाएगा। फिर दीप्ति बोलती है कि पहले जैसा अब कुछ भी नहीं हो सकता है, प्रार्थना दिन पर दिन बिगड़ती जा रही है, वो बदतमीजी करती जा रही है और मुझसे सहन नहीं होगा। जब दीप्ति अश्विन से घर से अलग होने की बात बोल रही थी तो प्रार्थना सुन लेती है। फिर प्रार्थना जब घर का काम कर रही होती है तो पुष्पा उसकी हेल्प करने के लिए आती है। फिर सही मौका देखते ही प्रार्थना पुष्पा से बोलती है कि आपकी लाडली बहू घर बिखेरेगी। प्रार्थना वो सभी बातें पुष्पा को बता देती है जो उसने सुनी थी। पुष्पा को सारी बातें बताने के बाद प्रार्थना वहाँ से चली जाती है और फिर पुष्पा सोच में पड़ जाती है, जिस तरह से दीप्ति करने लगी है, हो सकता है घर बिखेरने का पहला कदम दीप्ति ही उठाएगी।